नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का एक पार फिर से दोस्तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे पेर की अंगुलियों की बनावट के बारे में दोस्तो जादातर लोगों के पेर की अंगुलियां अंगुठे के बराबर होती है लेकिन बहुत से लोग ऐसे होते हैं ज कोई ही व्यक्ति सामने वाले व्यक्ति के शरीर अंगों निशानों या चीनों को देखकर उसके व्यवहारवय जिन्दगी के सारे राद जान सकते हैं इसके साथ साथ व्यवहारवय कारे प्षेतर के बारे में भी पता लगाया जा सकता है तो चलिए दोस्तों आज की इस वीड करने तो हमारे शरीर के अंग हमारे बारे में बहुत कुछ बताते हैं यहां तक कि किसी भी व्यक्ति के शरीर के अंगों को देखने के बाद उसके बारे में बहुत सारी जानकारी हासिल की जा सकती है कैसा होगा सामने वाले व्यक्ति का सौभाव क्या व्यक्तित्व के बारे दिखाने की कोशिश करते रहते हैं, ये हमेशा अपने ही अधिकार की बातें करते हैं, इन्हें ऐसा लगता है कि जो ये सोच रहे हैं वही सही है, और ऐसी इनकी मन्शा होती है कि लोग भी उसे ही स्विकार करें, जो कोई भी व्यक्ति इनकी इच्छा का विरोध करते हैं, तो तो ये बहुत गुसा होते हैं पर ये अपना गुसा बाहर नहीं आने देते हैं मन ही मन जलते रहते हैं इसे व्यक्ति दोस्तों जिन व्यक्तियों के अंगुठे के पास वाली अंगुली छोटी होती है वो दयालू सवभाव के होते हैं और बड़े ही कुछ मिजाज होते हैं द एसे व्यक्ति बहुत ही सूलजे हुए और दूसरों के साथ बड़े ही सोमेता से पेस आते हैं। दोस्तों जिन व्यक्तियों के अंगुठे के पास वाली अंगुली लंबी होती है तो उसी के बारे में भी हम थोड़ी सी जर्चा कर लेते हैं। दोस्तों जिन लोगों के पेर के अंगुठे के पास वाली अंगुली बड़ी होती है और बाकी सभी अंगुलियां छोटी होती है तो ऐसे व्यक्ति पूर्चावान होते हैं। जुनूनी सोभाव के होते हैं ऐसे व्यक्ति, हर कारिया को सोच समझ कर करते हैं, किसी भी कारिया को करने में हिच जाते नहीं हैं, हर कारिया को बड़ी ही एनर्जी से करते हैं, और दिमागी रूप से भी ऐसे व्यक्ति सेहत मंद होते हैं, लेकिन ऐसे व्यक्ति शारीरिक रू सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य किजिएगा साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आने वाला कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो दोस्तों एसी ही लाब प्रत जानकारियां देने के लिए आपका अपना चैनल प्रत पूजन त्यो झाल प्रत जापस्ट आपस्ना